राजनीति विज्ञान भाग दो, अध्याय तीन, नियोजित विकास की राजनीति। नियोजन। नियोजन का आशय है उपलब्ध संसाधनों के श्रेष्ठतम प्रयोग के लिए भविष्य की योजना बनाना। नियोजन के माध्यम से उत्पादन में वृद्धि, रोजगार के अवसरों में वृद्धि और आर्थिक स्थिरता आदि लक्ष्यों को प्राप्त किया जाता है। भारत के विकास का अर्थ। आज़ादी के बाद लगभग सभी इस बात पर सहमत थे कि भारत के विकास का अर्थ आर्थिक समृद्धि और आर्थिक सामाजिक न्याय दोनों ही है। इस बात पर भी सहमति थी कि आर्थिक विकास और सामाजिक आर्थिक न्याय को केवल व्यवसाय, उद्योगपति व किसानों के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता। सरकार को प्रमुख भूमिका निभानी होगी। आज़ादी के वक्त विकास का पैमाना पश्चिमी देशों को माना जाता था। आधुनिक होने का अर्थ था पश्चिमी औद्योगिक देशों की तरह होना। वामपंथी, ऐसे लोग जो गरीबों के भले की बात करते हैं, गरीबों को राहत पहुंचाने वाली नीतियों का समर्थन करते हैं। दक्षिणपंथी, यह खुली प्रतिस्पर्धा और बाजार मूलक अर्थव्यवस्था का समर्थन करते हैं। इनका कहना है सरकार को अर्थव्यवस्था में गैर जरूरी हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। भारतीय विकास के मॉडल। विकास के दो मॉडल थे, पहला उदारवादी या पूंजीवादी मॉडल तथा दूसरा समाजवादी मॉडल। भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था का मॉडल, जिसमें सार्वजनिक व निजी क्षेत्र दोनों के गुणों का समावेश था, को अपनाया। आई उदारवादी या पूंजीवादी मॉडल। यह मॉडल यूरोप के अधिकतर देशों और अमेरिका में यह मॉडल अपनाया गया था। इस व्यवस्था के अंतर्गत सभी वस्तुओं का उत्पादन निजी क्षेत्र द्वारा किया जाता है और सरकार का हस्तक्षेप न के बराबर होता है। ई समाजवादी मॉडल। यह मॉडल सोवियत रूस में अपनाया था। इसके अंदर सभी चीजों का उत्पादन सरकार द्वारा किया जाता है। देश में निजी क्षेत्र नहीं होता और सभी कंपनियां सरकार के अधीन होती है। नोट: दोनों वर्गों की बात मानते हुए भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था का मॉडल अपनाया, जिसमें सार्वजनिक व निजी क्षेत्र दोनों के गुणों का समावेश था। स्वतंत्रता के बाद भारत में अपनाए जाने वाले आर्थिक विकास के मॉडल से संबंधित सहमति तथा असहमति के विभिन्न क्षेत्रों। सहमति के क्षेत्र। भारत के विकास का अर्थ आर्थिक वृद्धि तथा सामाजिक न्याय होना चाहिए। विकास के मुद्दे को केवल व्यापारियों, उद्योगपतियों व किसानों पर ही नहीं छोड़ा जा सकता है, अपितु सरकार को एक प्रमुख भूमिका निभानी चाहिए। गरीबी उन्मूलन तथा सामाजिक व आर्थिक वितरण के काम को सरकार की प्राथमिक जिम्मेदारी माना गया। असहमति के क्षेत्र। सरकार द्वारा निभाई जाने वाली भूमिका पर असहमति। यदि आर्थिक वृद्धि से असमानता हो तो न्याय की जरूरत से जुड़े महत्व पर असहमति। उद्योग बनाम कृषि तथा निजी बनाम सार्वजनिक क्षेत्र के जुड़े मुद्दे पर असहमति। मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था में समाजवाद तथा पूंजीवाद दोनों की विशेषताओं को शामिल किया गया। देश में छोटे उद्योगों का विकास निजी क्षेत्र में किया गया तथा बड़े उद्योगों के विकास की जिम्मेदारी सरकार ने अपने कंधों पर ली।
बॉम्बे प्लान 1944 में उद्योगपतियों के एक समूह ने देश में नियोजित अर्थव्यवस्था चलाने का एक प्रस्ताव तैयार किया। इसे बॉम्बे प्लान कहा जाता है। बॉम्बे प्लान का उद्देश्य। बॉम्बे प्लान की मंशा थी कि सरकार औद्योगिक तथा अन्य आर्थिक निवेश के क्षेत्र में बड़े कदम उठाए। योजना आयोग। भारत के आज़ाद होते ही योजना आयोग अस्तित्व में आया। योजना आयोग की स्थापना मार्च 1950 में भारत सरकार के एक प्रस्ताव द्वारा की गई। प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष बने। भारत अपने विकास के लिए कौन सा रास्ता और रणनीति अपनाएगी, यह फैसला करने में इस संस्था ने केंद्रीय और सबसे प्रभावशाली भूमिका निभाई। योजना आयोग की कार्यविधि। सोवियत संघ की तरह भारत के योजना आयोग ने भी पंचवर्षीय योजनाओं का विकल्प चुना। भारत सरकार अपनी तरफ से एक दस्तावेज तैयार करेगी जिसमें अगले पाँच सालों के लिए उसकी आमदनी और खर्च की योजना होगी। इस योजना के अनुसार केंद्र सरकार और सभी राज्य सरकारों के बजट को दो हिस्सों में बांटा गया। एक हिस्सा गैर योजना व्यय का था। इसके अंतर्गत सालाना आधार पर दिन दैनिक मदों पर खर्च करना था। दूसरा हिस्सा योजना व्यय था। योजना आयोग के मुख्य कार्य: देश के संसाधनों व पूंजी का अनुमान लगाना, विकास की योजना बनाना, विकास की प्राथमिकता निश्चित करना, विकास योजना के बाधक कारकों का पता लगाना, प्रगति की योजना का मूल्यांकन करना। नीति आयोग। 1 जनवरी 2015 से योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग अस्तित्व में आया है, जिसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हैं एवं वर्तमान उपाध्यक्ष राजीव कुमार है। नीति शब्द का विस्तार है National Institute for Transforming India. राष्ट्रीय विकास परिषद। इसकी की स्थापना 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन में हुई थी। योजना के निर्माण में राज्यों की भागीदारी हो, इस उद्देश्य से राष्ट्रीय विकास परिषद बनाया गया। यह देश की पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करती है। इसके अध्यक्ष देश के प्रधानमंत्री होते हैं। भारत के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री एवं योजना आयोग के सदस्य भी इसके सदस्य होते हैं। प्रथम पंचवर्षीय योजना। यह योजना उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक थी। इसमें ज्यादा जोर कृषि क्षेत्र पर था। इसी योजना के अंतर्गत बांध और सिंचाई के क्षेत्र में निवेश किया गया। भाखड़ा नांगल परियोजना इनमें से एक थी। द्वितीय पंचवर्षीय योजना। यह योजना उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक थी। इस योजना में उद्योगों के विकास पर जोर दिया गया। सरकार ने देसी उद्योगों को संरक्षण देने के लिए आयात पर भारी शुल्क लगाया। इस योजना के योजनाकार पीसी महालनोबिस थे। विकास का केरल मॉडल। केरल में विकास और नियोजन के लिए अपनाए गए इस मॉडल में शिक्षा, स्वास्थ्य, भूमि सुधार, कारगर खाद्य वितरण और गरीबी उन्मूलन पर जोर दिया जाता रहा है। जेसी कुमारप्पा जैसे गांधीवादी अर्थशास्त्रियों ने विकास की वैकल्पिक योजना प्रस्तुत की, जिसमें ग्रामीण औद्योगिकरण पर ज्यादा जोर था। चौधरी चरण सिंह ने भारतीय अर्थव्यवस्था के नियोजन में कृषि को केंद्र में रखने की बात प्रभावशाली तरीके से उठाई। भूमि सुधार के अंतर्गत जमींदारी प्रथा की समाप्ति, जमीन के छोटे छोटे टुकड़ों को एक साथ करना, चकबंदी और जो काश्तकार किसी दूसरे की जमीन बटाई पर जोत बो रहे थे, उन्हें कानूनी सुरक्षा प्रदान करने व भूमि स्वामित्व सीमा कानून का निर्माण जैसे कदम उठाए गए।
1960 के दशक में सूखा व अकाल के कारण कृषि की दशा बद से बदतर हो गई। खाद्य संकट के कारण गेहूं का आयात करना पड़ा। हरित क्रांति। सरकार ने खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए एक नई रणनीति अपनाई, जो कि हरित क्रांति के नाम से जानी जाती है। अब उन इलाकों पर ज्यादा संसाधन लगाने का निर्णय किया जहां सिंचाई सुविधा मौजूद थी तथा किसान समृद्ध थे। सरकार ने उच्च गुणवत्ता के बीज, उर्वरक, कीटनाशक और बेहतर सिंचाई सुविधा बड़े अनुदानित मूल्य पर मुहैया कराना शुरू किया। उपज को एक निर्धारित मूल्य पर खरीदने की गारंटी दी। इन संयुक्त प्रयासों को ही हरित क्रांति कहा गया। भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। हरित क्रांति के सकारात्मक प्रभाव। इसके कारण खेती की पैदावार में बढ़ोतरी हुई। इसके कारण गेहूं की पैदावार में बढ़ोतरी हुई। पंजाब, हरियाणा व पश्चिमी उत्तर प्रदेश जैसे इलाके समृद्ध हुए। किसानों की स्थिति में सुधार आया। हरित क्रांति के नकारात्मक प्रभाव। क्षेत्रीय व सामाजिक असमानता बढ़ी। हरित क्रांति के कारण गरीब किसान व बड़े भूस्वामी के बीच अंतर बढ़ा, जिससे वामपंथी संगठनों का उभार हुआ। मध्यम श्रेणी के भू स्वामित्व वाले किसानों का उभार हुआ। श्वेत क्रांति। मिल्कमैन ऑफ इंडिया के नाम से मशहूर वर्गीज कुरियन ने गुजरात सहकारी दुग्ध एवं विपणन परिसंघ में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और अमूल की शुरुआत की। इसमें गुजरात के 25 लाख दूध उत्पादक जुड़े। इस मॉडल के विस्तार को ही श्वेत क्रांति कहा गया।